हेलो दोस्तो हमारी यूट्यूब चैनल मेडिकल का ग्यान में आपका स्वागत है मेडिकल फिल्ड से रिलेटेड एजुकेशन एड हुमन बोडी स्ट्रक्चर फंक्शन्स एंड फेक्ट्स के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें नियू वीडियो अपडेट्स के लिए तो फ्रेंड्स टुड़े वी विल टॉक अबाउट आज हम सेल यानि कोशिका के बारे में बात करेंगे सबसे पहले सेल का इंट्रोड़क्शन देखेंगे उसके बाद डेफिनेशन, फादर ओफ सेल, फंक्शन्स, इस्ट्रक्चर और सेल ओर्गनेल्स देखेंगे चलिए स्टार्ट करते हैं फिर इंट्रोड़क्शन इसमें बताया गया है कि जो सेल होती है वो सभी जीविद जीव की संरशनात्मक यानि इस्ट्रक्चरल, करयात्मक यानि फंक्शनल और जैविक यानि बायोजिकल इकाई होती है एक कोशिका अपने आपको सतंतर रूप से दोहरा सकती है यानि रेप्लिकेट हो सकती है इसमें बताया गया है कि एक कोशिका कोश जीवन की सबसे छुटी इकाई के रूप में परिवाशित किया गया है जो लाइफ की सभी प्रक्रियाओं के लिए रिस्पॉनसिबल यानि जिम्मेदार होती है अब देखते हैं डिस्कवरी ओफ असेल यानि जो म्रत कोशिक के कोश है वो रोबर्ट हुक के द्वारा 1265 में की गई थी अब सेकेंड देखते हैं यानि जो जीवित कोशिका है उसकी खोज एंटोर्ण वेन लिवेन हॉक ने की थी इसमें फर्स्ट पॉइंट है यानि जो सेल होती है वो बोड़ी को स्ट्रक्चर प्रोइड कराती है यानि फूट से निट्रेंट लेती है यानि जो कोशिका है वो निट्रेंट को यानि पोशन को उर्जा के रूप में बदल देती है यानि जो सेल के स्पेशल फंक्शन है उनको कर्याउट करती है यानि जो सेल है वो बोड़ी के हैरिड़ी मेटेरियल को भी हेर्डिट माटेरियल सच एस TNA और RNA वो भी कंटेन करती है अब देखते हैं स्ट्रक्शर देखो एक बार मैं आपको सेल का स्ट्रक्शर दिखा देता हूँ कि वो कैसी दिखती है या फिर उसमें क्या क्या होता है यह है सेल एक सेल में Mitochondria, Cytoplasmic Membrane, Lysosome, Golgiabratus, Nucleus, Cytoplasm, Hocules, Smooth Endoplasmic Reticulum और Rough Endoplasmic Reticulum जैसे और भी बहुत से Cell Organelles प्रजेंट होते हैं जिन में सबकी अपनी अपनी अलग स्पेसिलीटी और सबके अलग-अलग functions होते हैं जिने हम आगे देखेंगे तो चलिए अब cell organelles और उनके functions के बारे में पढ़ते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं cell membrane की The fundamental structure of membrane is the phospholipid bilayer which forms a stable barrier between two aqueous compartments यानि ये जो जिल्ली होती है इसकी मूल सनरशना, phospholipid की दोहरी परत होती है जो एक stable barrier, यानि इस्तिर अवरोध बनाती है इसके बीच में, दो aqueous compartment की बीच में अब cell membrane के functions देखते हैं cell membrane को plasma membrane भी कहते हैं इसका first point है, it provides protection for a cell ये cell को production यानि सुरक्षा देती है second point, it also provides a fixed environment inside the cell यानि जो cell membrane है, वो cell के अंदर के environment को fix करकर रखती है third point is, that membrane has several different functions यानि इसके और भी अलग-अलग functions है point number four, one is to transport nutrients into the cell and also transport toxic substances out of the cell यानि cell के अंदर nutrients को transport करना और cell के अंदर जो toxic substances हैं यानि जहरीले पदार्थ हैं, उनको cell से बाहर निकालना next है हमारा nucleus the cell nucleus is a membrane bound structure that contains the cell's heredity information and controls the cell's growth and reproduction as the nucleus regulates the integrity of genes and gene expression it is also referred to as the control center of a cell तो केंदरक क्या है? कोशिका में केंदरक एक जिल्ली से बंदी संरशना है जो कोशिकाओ के वन्शानुगत जानकारियों को रखता है और कोशिका की growth और reproduction को control करता है क्योंकि जो nucleus है, वो gene की प्रमारिकता और gene के हाउब-हाउब को regulate करता है nucleus को cell का controller center भी काया आता है अब इसके functions देखते हैं ये एक जीव की वन्शानुगत विशेशताओं को control करता है ये जो और्गनल है और्गनल से मतलब है cell organ तो ये जो cell organ है, ये protein sensation यानि protein synthesis कोशिका विभाजन यानि cell division, व्रद्धी, growth और विविनता यानि differentiation के लिए भी जिम्मेदार होता है storage of hereditary material, the genes in the form of long and thin DNA deoxy ribonucleic acid strands referred to as a chromatin यानि जो hereditary material है, उसकी storage, लंबे पतले DNA strand के रूप में जीन के साथ होती है, जिसे chromatin कहते हैं next is storage of protein and RNA, ribonucleic acid in the nucleolus RNA और protein की जो storage होती है, वो nucleolus में होती है nucleolus कहां होता है, यह आप लोगों को खुद पता करना है और comment में पताना है next point, the nucleus is a site for transcription in which messenger RNA, mRNA are produced for protein synthesis यानि nucleus जो है, transcription process की एक site है जिसके अंदर protein का synthesis, यानि संसिलेशन करने के लिए messenger RNA या फिर जिसे mRNA भी कहते हैं, उसका production होता है next point is, during the cell division, chromatin's are arranged into chromosomes in the nucleus यानि जब cell division होता है, तो nucleus में chromatin's जो होते हैं, वो chromosomes के अंदर arrange हो जाएंगे next is, production of ribosomes, protein factories in the nucleus यानि ribosomes का production nucleus में होता है देखी यह जो ribosomes के आगे protein factory लिहा गया ना bracket में इसका मतलब है कि ribosomes को protein factory कहा जाता है वो आपको आगे पता चलेगा कि क्यों कहा जाता है next is, selective transportation of regulatory factors and energy molecules through nuclear ports यानि जो regulatory factors और उर्जा अड़ों का selective transport है यानि चायनात्मक परिवहन है, वो किसके द्वारा होता है, परमाडू छिद्रों के माध्यम से होता है अब आता है हमारा endoplasmic reticulum endoplasmic reticulum ER in biology a continuous membrane system that forms a series of flat end sex within the cytoplasm of eukaryotic cells it serves multiple functions being important particularly in synthesis, folding, modification and transport of protein यानि जीव विग्यान में endoplasmic reticulum एक continuous membrane system है जो eukaryotic कोशिकाओं में, यानि जो eukaryotic cells होती है, उनमें endoplasmic साथ चप्ती थहली की एक series बनाती है, और विशेस रूप से synthesis और protein के transportation में महत पूर्ण होने वाली काई कार्रेगों पूरा करती है there are two types of endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum and second is smooth endoplasmic reticulum endoplasmic reticulum जो होती है, वो दो परकार की होती है, पहली कौन सी है, rough endoplasmic reticulum यानि खुर्दरी endoplasmic reticulum, और दूसरी smooth endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum, the rough endoplasmic reticulum has on it ribosomes which are small round organelles, whose functions it is to make those proteins, it produce proteins for the cell functions, यानि खुर्दरी अंत्रे प्रदवेजालिका में ribosomes होते हैं, जो कैसे होते हैं, छोटे-छोटे होते हैं, और जिनका आकार गोल होता है, ठीक है, functions जो होता है, इनका वो क्या है, protein को बनाना है, यानि जो cell के functions के लिए protein use होता है, उसको बनाने में help करना है, smooth endoplasmic reticulum, the smooth endoplasmic reticulum functions in many metabolic processes, its synthesis lipids, phospholipids, as in plasma membrane and steroids, यानि जो चिकनी अंत्रे प्रदवेजालिका है, उसमें बहुत सारी metabolic process होती है, metabolic process यानि चायप चायप पिरकरिया होती है, smooth endoplasmic reticulum, lipid और phospholipids को plasma जिली और steroids के रूप में synthesis करती है, अब आता है, mitochondria, mitochondria is also called the powerhouse of the cell, यानि mitochondria को कोशिगा का उर्जा घर भी खा जाता है, next है, mitochondria generates most of the chemical energy needed to power the cell biochemical reactions, यानि mitochondria cells में biochemical reactions के लिए अवश्यक उर्जा का production करता है, next point, double membrane are present in mitochondria, यानि mitochondria में क्या होता है, दो जिल्लिया प्रेजेंट होती है, next point, this is the site of aerobic respiration, in the cell, यानि जो mitochondria होता है, वो aerobic respiration, यानि वाई भी खासन की क्या है, एक site है, जो cell में होती है, next point, mitochondria is the second largest organelle in the cell, यानि cell में दूसरा सबसे बड़ा कोशिकांग क्या है, mitochondria है, next point, it helps in vitallogenesis, यानि mitochondria vitallogenesis में help करता है, next, chemical energy produced by the mitochondria is stored in a small molecule called adenosine triphosphate, यानि ATP, यानि mitochondria से जो chemical energy निकलती है, उसको adenosine triphosphate नाम के छोटे-छोटे molecules में store किया जाता है, next point, mitochondria अबर first discovered by colicor, involuntary muscle of insects, सबसे पहले mitochondria की खोश कोली करने 1880 में की थी, और कहां की थी, keto यानि insects की muscles में की थी, next is, a mitochondria is nicknamed the powerhouse of the cell, first coined by Philip Sikiewicz in 1957, article of the same name, यानि mitochondria को cell का powerhouse का नाम दिया आता है, जिसे पहली बार, इसी नाम से 1957 के आर्टिकल में, Philip Sikiewicz ने लिखा था, next cell organelle है, Golgi apparatus, the Golgi apparatus और Golgi complex functions as a factory in which protein receives from endoplasmic reticulum are further processed and stored for transport to their eventual destinations, lysosomes, the plasma membrane और secretions, यानि Golgi apparatus या Golgi complex एक factory की तरह काम करते हैं, जिसमें endoplasmic reticulum से protein को लिया जाता है, और आगे की process के लिए भीजा जाता है, और उनके आखरे ठिकाने, lysosome, plasma membrane या secretions तक transportation के लिए छाटा जाता है, अब आते हैं vacuoles, a vacuoles is a membrane bound cell organ, यानि vacuoles एक जिली युक्त कोशिकांग है, यानि इसमें क्या होता है, membrane पाई जाती है, next point, in animal cells, vacuoles are generally small and help sequester waste products, यानि animal cell में vacuoles क्या होते हैं, जनरली छोटे होते हैं और waste product को इखटा करने में help करते हैं, इन plant cells, vacuoles help maintain water balance, यानि पादब कोशिका में या plant cell में vacuoles पानी के balance को बनाये रखने के लिए help करते हैं, next is lysosome, Christian Rene D. Devu is the father of lysosome, यानि Christian Rene D. Devu को father of lysosome कहा जाता है, next, lysosome is also called societal bag of the cell, यानि lysosome को कोशिका की societal bag, यानि आत्मातिया की तहली कहा जाता है, disposal unit of cell, cell की disposal unit है, यानि cell को सिर्फ यही dispose कर सकती है, तो बस यही ता cell का basic, अगर आपको कोई भी doubt लग रहा है तो comment box में जरूर पूछना, और अगर आपको मेरे समझाने का तरीका पसंद आया है, तो हमारी वीडियो का एक like जरूर दें, वीडियो के अपडेट्स के लिए और interesting facts को पढ़ने के लिए हमारा इंस्टाग्राम पर एक page है, medical का घ्यान, उसको जरूर follow करें, ओके बाई, next वीडियो में मिलते हैं,